हेलो डीयर रेस्टोरेंस, हो यू कैसे हैं आज हम लोग बात करने वाले हैं कार्वन एंड इट्स कंपाउंड के बारे में जो कि मेरा चाप्टर 4 होने वाला है तो हम लोग चलिए इसको सुरू करते हैं कुछ देर ना करते हुए तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं हम ल हम लोग पढ़ेंगे अलकीन और अलकाइन के बारे में सारा पढ़ेंगे साचुरेटेड हैड्रोकार्बन सारे चीजें हम लोग इसमें सभी बात करेंगे पूरा चैप्टर रिव्यू है जो की रिवीजन चैप्टर होने वाला है आपका यह तो आज अगर यह पढ़ लेते है के कार्बन और इसके सबसे पहले हम बात करते हैं के इन्टःक्शन सब्सक्तर का इसे तरीकिये से सिकेंड अब देखेंगे कार्बन इस यहाँ पे देख रहे हैं versatile elements present in the earth, earth crust में सबसे versatile present है, यह versatile elements है in a form the mineral is 0.02% and atmospheric CO2 में is 0.03% carbon dioxide है लेकिन यह carbon इतना कम होने के बावजूद भी ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे बहुत जादा आपके body में आपके खाने में हर एक चीज में carbon होना जरूरी है आप चाहे mobile phone चला रहे हों चाहे जो भी चीज़ें हैं दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं सभी में carbon होते हैं, all the things, living things, plants, animals are made up of carbon based compounds यह carbon based compounds से ही बने हुए होते हैं, जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पर, ठीक है, चलिए, next हम लोग slide ले लेते हैं, यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर carbon is always from a covalent bond, carbon जो हमेशा covalent bond बनाता है, carbon का atomic number आप देखेंगे, carbon atomic number of is 6, यहाँ पर 6 है, ठीक है, electronic configuration आप देखेंगे, त K cell में जो होता है, सबसे पहला सेल होता है, किसी भी orbit का, किसी भी elements का, तो सबसे पहले जो हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले वाले कोico क्या बोलते है, के बोलते हैं, तीसरे वाले को क्या बोलते हैं, L, MP, K, L, 맞는, O, P, Q, इस तरीके से यह naming यहाँ पर चल रहा होता है, ठीक ह गलम हैं कितना आपकर देकंगे हैं कि ज Think जानता है और यहां पर देखंगे वह उहां चार देखता है और यहां यहां पर हम लोग देखेंगे इसको आप समझने हाउ कार्बन कर अटेइन और नोबल गयास कन्फिगरेशन एक कार्बन जो है कैसे अटेइन करता है नोबल गयास कन्फिगरेशन को यह बड़ा कोश्चन है जिसको आपको समझना चाहिए पॉइंट टू-पॉइंट हम आपको सारी चीज़ें आपको बताएंगे यहां पर फाइंट नुबर वन में आप देखेंगे कार्बन इज टेट्रावैलेंट टेट्रावैलेंट बोले तो चार इलेक्ट्रॉंस लास्ट और्बिट में होता है जो कि आठ होना चाहिए अप्टेट पूरा करने के लिए ठीक है च आइंगेटिभाइंगेटिभा और वह सकते और ब्लस दोनों हो सकते हैं इप you to go for extra electrons with the electrons of other carbon atoms, जितने भी other carbon atoms हैं उनके साथ यहाँ पर बनाता है, at a noble gas configuration, ठीक है, दूसरा point आप यहाँ पर देखेंगे, the atoms of the other elements like hydrogens, oxygens, nitrogens, chlorine, also form a bond by the sharing of electrons, electrons को sharing करके hydrogens के साथ, oxygen के साथ, nitrogen के साथ, यह bond बनाता है, ठीक है, atom को share करता है, तीसरा point आप देखेंगे, the bond formed by the sharing of electrons between same of different atom is covalent bond, जो bonds होते हैं, वो sharing करते हैं, electrons का between same or different atoms, दूसरे atom या same जैसे atom के साथ covalent bond बनाते हैं, जब चार bond उसका बनना चाहिए, ठीक है, यह carbon का एक tetra val currency rules है, उसके साथ, carbon हमेशा चार bond complete करेगा, चलिए first example, आप यहाँ पे देखेंगे, जैसे यहाँ पे hydrogen है, दो hydrogen यहाँ पे है, है है, है है, है है, इसके पास भी electron एक है, ठीक है, अब दोनों hydrogen atoms हो है, एक इसको देगा, और दूसरा वाला भी इसको देगा, आप देखेंगे, यहाँ पे जो cut किया हुआ है, यहाँ पे रिपर्जेंट कर रहा है, तो दोनों आपस में share किया है, यहाँ पे ठीक है, और इस तरीके से यह आपस में 2 bond बनाते है, one sharing pair, इसको हम लोग कहते है, एक electron इसने दिया, एक electron इसने दिया, ठीक है, इस तरीके से जब यह देखेंगे one electron sharing हुआ है यहां पे ठीक है H और H single bond के साथ यहां पे between hydrogen atoms attach हुए है ठीक है दूसरा example आप देखेंगे H2 का तो चलिए थोड़ा सा slide कर लेते हैं ताकि आपको ज़ादा से ज़ादा यहां पे देख पाएंगे ठीक है चलिए ठीक है O2 के साथ यहां पे जब बात करेंगे तो oxygen का 8 electrons होते हैं पहले वाले orbit में 2 दूसरे वाले orbit में 6 ठीक है तो इसको octet पूरा करने के लिए हमें 2 चाहिए कितना चाहिए 2 electron चाहिए ठीक है यह 6 नहीं दे सकता है देना बहुत मुश्किल होता है 6 दे नहीं सकता है यहां 4 के आज पास बात करेंगे जब भी 8 बनाना octet पूरा करना होता है तो यहां तो 4 से कम होगा कम होगा तो वो किसी को देगा ठीक है 4 से लेकिन ज़्यादा होगा 5 होगा 6 होगा 7 होगा तो यहां पर oxygen के साथ देख रहे हैं कि यहां पर last orbit में 6 है तो वो 2 लेना चाहेगा किसी से तो यहां पर आप देखेंगे यहां पर यह एक electrons और है oxygen से यहां पर 2, 3, 4, 5, 6 यहां पर है तो यह 2 electrons जो है यहां पर आप देखेंगे oxygen 2 electrons इसको दिया और यह oxygen जो है इसको electrons 2 दिया तो 2-2 मिलकर के यहां पर 2 इसके साथ किया तो इसका जो है आप देखेंगे इस वाले oxygen का इसका 8 complete हो चुका है आप count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसका भी complete हो गया अब इस वाले oxygen का बात करेंगे इसमें भी count करके मैं दिखा देता हूं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो इसका भी octet पूरा हो गया इसको कहते हैं हम लोग 2 shared pair of electrons कहते हैं तो इस तरीके से यहां पर आपको पता चला कि एक electrons कैसे share करता है अपना valency पूरा कैसे करता है जिसको हम लोग बोलते हैं octet पूरा करना 8 electrons complete करना ठीक है चलिए next example लेते हम यहां पर N2 का नैट्रोजन आपको पता है कि नैट्रोजन जो elements है यहां पर आप देखेंगे बैलेंसी आप देखेंगे नैट्रोजन का 7 दे रखा है लास्ट में कितना है लास्ट में 5 है इसके पास भी 5 है तो 5 है तो अब यह क्या करेगा इसको 3 जरूरत होगा तो यह आप देखेंगे 2 electrons हमने लिया है यहां पर तो 2 electrons यहां पर क्या क्या है आपस में मिला है तो 2 electrons ने मिल करके यहां पर क्या बना लिया है यहां पर देखेंगे कि 3 electrons इसको यह दिया है यह वाला और तीन electrons इसने दिया है ठेक है तो यह दोनों इसको दिया है तो आप देखेंगे 3-3 6 हो गए इसके पास कितने हो गए 6 हो गए अब इसको हमको नहीं देखना है हमें देखना है यहां पे कि इस आप करेंगे वनिंट उगया और यहां Debate8 इसी तर फिस एक-टह यहां पे दीर चार माच के लिद 3-3 electrons का pair bliher यहां पर बना है ठीक है तो 3 shared pair tip यहां पर आपके पास बनेगा्यू का jis लोग बोलते हैं triple bond बोलते हैं between the nitrogen atom Cornell atom के बीच में triple bond बनता है चली next slide लेते हैं इसको आप समझते हैं ठीक है यहां पर देखेंगे ठीक है यहां पर देखेंगी molecule of water has single कोवालनट बोंड बनाता है between one oxygen and two hydrogen atoms two hydrogen atoms ठैक है? और एक oxygen atom जब रहता है तो क्या करता है? एक electrons जो हें यहां से इसको दे देता है, एक electrons जो है इसको दे देता है ठैक है? इस तरीके से आप देखेंगे कि ये और एक hydrogen यह ये वाला अपना यह वाला जो है इसको देदेगा। ठीक है और यह वाला जो है इसके पास यह वाला इसको दे देगा। ठीक है आप देखेंगे। यहां पर 2 η καनند로 कंप्रीट हो गया। मतलब है औरone के उपे नहीं है आर्ट गोलेंगे वालेंथि complete करना, तो hydrogen को जो होता है atomic number आप बोलेंगे 2E होता है sorry, 1 होता है कितना होता है? atomic number hydrogen का 1 होता है तो 1 होता है, इसका मतलब यह है कि एक और उसको चाहिए होगा क्यों चाहिए होगा? उसका reason मैं देता हूँ कि पहले ही orbit मैं आपने मैंने पहले बात आया, यहां पर मैं बना करके दिखा देता हूँ यहां पर आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि यहां पर जो है first orbit में कितने होते हैं और मैं यहां पर एक छोटा सा और ले देता हूँ तो यह यहां पर मान लिजे hydrogen है हमारे पास यह hydrogen के पास तो एक है या यहां पर देखेंगे यहां पर first orbit में धो होना चाहिए कितने होन चाहिए इस वालीम कितना होना चाहिए 8 होना चाहिए इस तरीक चै से आपको यहां पर देखने को मिलता है तो यहांपर आप देखेंगे number of electrons यहां पे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे पहले यहां पर 12 होना चाहिए ंस hust असके हुब ल Cathy ऑर गा चाहिए होगा तो कहने का मतलब है तो ऑकि मतलब हो सब्सक्राइब हो गया चहिसन का eight लेर करके दिखा देता हूँ, ये हमारा bond है, दीक है, single bond, और ये दूसरा single bond आप देख रहे हो, छीक है, यहाँ पे, इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, H2O, इस तरीके से water हमारा बनता है, H2O, तो आप देखेंगे यहाँ पे, hydrogen 1, 2, और 1 oxygen यहाँ पर है, तो H2O हमारा बनके से त्यार हो गया, इस तरीके से बैलंस करता है, ठीक है, ऑक्टेट करता है, वालंसी कंप्लीट करता है, तो हमारा वोटर बंतक का है, जिसको हम लोग वोटर को पीते हैं, ठीक है, पानी, चली, अब यहाँ देखिंग, फिजिकल प्रोपर्टीज ऑफ कोववेलेंट कंपाॉं Physically अगर देखा जाए तो covalent compounds जो होते हैं उसका low melting point and boiling points होते हैं बहुत कम label पे वो खौल जाएगा या पिखल जाएगा As they have weak intermolecular force इसका जो molecular force होता है इस compounds का इसका बहुत weak होता है जिसके वज़ा से ये इसका boiling point और melting point दोनों high होता है They are generally poor conductor of electricity ये बहुत poor conductor होते हैं covalent compounds वाले Electrons are shared, electrons shared होते हैं between the atoms and no charge particle are formed इसके में कोई particle charge नहीं पाया जाता है लेकिन ये atom को share करता है अब इसको दूसरा points को आप देखेंगे तो और भी ज़्यादा समझ में आएगा आएगा आपको यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ versatile nature carbon versatile nature carbon क्या है the two characteristic properties of carbon elements which lead to formation of large number of compounds तो characteristic है जिसको properties carbon element के तोर पर बोला गया पहला यहाँ पर पहला हम बात करेंगे catenation ठीक है carbon can link with the carbon atoms by means of covalent bound to form long chain लंबा chain बनाएगा branch chain बनाएगा close ring बनाएगा ठीक है close ring आपने देखा होगा इस तरीके से अगर आपने पहले class किया है कभी ठीक है और नहीं तो कोई बात नहीं मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ ठीक है carbon का लंबा chain बोलते हैं ठीक है चलिया तो यहाँ पर समझ में आगया आपको branch all close ring ठीक है तीन चीज़े हैं long chain branch chain ओके compound carbon atoms may be linked by the single single या double या triple bond से जुड़े होते हैं compounds generally single double और triple bond के साथ जुड़े होते हैं triple bond के एलावा और कोई bond नहीं होता है ठीक है आगे फिर हम बात करते हैं तो ज्यादा समझ में आपको आएगा चलिया इसका next slide ले लेते हैं यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर अब दूसरा point क्या है यहाँ पर है tetravalency carbon can link link करेगा carbon atoms by the mean covalent bond बनाएगा ठीक है लॉंग चैन बनाएगा ब्रांच बनाएगा इसी तरह के से close ring बनाएगा है ना तो यहाँ पर देखेंगे tetravalency क्या है carbon has four valence electrons carbon जो है एक four valence electrons बनाएगा हर हाल में के लिए इसको माइड में डालने ना है carbon can bond with four carbon atoms चार carbon atoms के साथ ही bond करेगा monovalent atoms oxygen nitrogen and sulphur ठीक है यह mono atoms है ठीक है nitrogen को आप देखेंगे ठीक है चलिए next अब यहाँ पर हम लोग जो बात करने वाले main topic अब आ जाते हैं यहाँ पर saturated and unsaturated carbon compounds के बारे में saturated and unsaturated carbon compounds अब saturated क्या है unsaturated क्या है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं ठीक है compounds made up of the hydrogen compounds जो होते हैं hydrogen से बने हुए होते हैं and the carbon are called hydrocarbons ठीक है और carbon के साथ जो hydrogen मिलके बनाते हैं उसी को हम लोग कहते हैं hydrocarbons क्याते हैं ठीक है अब यहाँ पर hydrocarbons जो है दो पार्ट में divide कर दिया गया है एक इधर परेकित है ठीक अब पहला है saturated और दूसरा है unsaturated क्लिए अब यहाँ पर देखेंगे saturated में single bond बनाएगा single bond आप देख सकते है single c bond c single bond है अब इसमें कौन होते हैं इसमें होते हैं generally alkane होते है general formula जो होता है c and h2n plus 2 होता है इसका general formula है अब दूसरा आप तरफ आप जब आएंगे तो unsaturated होता है जिसको हम लोग बोलते हैं double bond और triple bond होते हैं between the carbon atoms यह है double bond देख रहे हैं यहाँ पर यह double bond है यहाँ आप देखेंगे triple bond है यह भी इस तरीके से bond बनाता है double or triple double बनाए रहा है उसको हम लोग बोलते है alkenes बोलते हैं और अगर triple बना रहा है तो alkalines कहलाता है क्या कहलाता है alkynes sorry alkalines sorry for that alkynes कहलाता है ठीक है और double बना रहा है तो alkynes कहलाता है और single बना रहा है तो alkynes कहलाता है अब इन तीनों नाम के अंदर कुछ नों कुछ चीज़ें छुपी हुई है जो मैं आपको बता देता हूँ alkyn का जो spelling है अब देख रहे हूँ इसका spelling जो देख रहे हो a l k k a n e ठीक है तो alkyn यहाँ पर जो last में a n e दिख रहा है यही सबसे कांग का चीज़ है अब इसमें जितने भी बनेंगे ठीक है carbon root के साथ जितना number of carbons होगा ठीक है और सब के last में जो लगेगा वो लगेगा suffix के तोर पे n लग इसमें suffix के तोर पे क्या लगेंगा इसमें suffix के तोर पे e न लगेगा इसमें क्या लगेगा रहे हैं तो यही सफिक है यहाँपर यहां पर आप देखेंगे कि अलकेंज का जो जेनरल फर्मुला होता है वो C, N, H2, N, प्लस 1, प्लस 2 और यहां पर अलकाइंज जो लास्ट वाला है उसमें माइनस 2 इस वाले में ना तो माइनस होता है ना तो प्लस होता है इसको हम लोग कहते हैं अब अलकेंज अब एलेक्ट्रोन डॉट अस्ट्रॉट्चर अफ साचुरेटेड़ है इसको समझ लेते हैं ठीक है ओके यहां पर आप देख रहे हैं इथेन तो सबसे पहले आप इसको समझेंगे इथेन रूट पहले याद रख लेंगे याद नहीं है तो याद रखें ठीक है मैं पहले बता दे रहा हूं C1 एक कार्बन वाले को हम लोग क्या कहते हैं मित कहते हैं ठीक है दो कार्बन वाले को क्या कहते हैं इत कहते हैं ठीक है तीन कार्बन वाले को क्या कहते हैं प्रॉप कहते हैं ठीक है चार कार्बन वाले को क्या कहते हैं चार कार्बन वाले को क्या कहते हैं व्यूत कहते हैं ठ पेंट कहते हैं! क्या कहते हैं? 10 पेंट कहते हैं! 6 समय ततकी सात कीक है! कहते हैं है कि इसी तरीके से आठ कार्बन वाले को क्या कहते हैं आठ कार्बन वाले को आक्ट कहते हैं O, C, T, Opt, ठीक है, समझ भारा है कहानी, अब 9 वाला है, इसका screen shot लेना है, तो ले लीजे, नहीं, तो copy में कहीं पर लिख लो, ठीक है, यह roots याद होने चाहिए, एक carbon वाले को myth, 2 carbon वाले को eth, 3 वाले को prop, 4 वाले को but, 5 वाले को pent, 6 वाले को hex, 7 वाले को hebt, 8 वाले को opt, ठीक है, चलिए, C9, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर C9, 9 number, 9 carbon वाले को क्या कहते हैं, 9 कहते हैं, 9, ठीक है, C10 वाले को क्या कहते हैं, dig कहते हैं, ठीक अंडिक कहते हैं c12 वाले को क्या कहते हैं sir c12 वाले को दोड़िक बोलते हैं इसी तरीक से आप बोलेंगे 13 को क्या कहते हैं sir तो ट्राइडिक कहते हैं बेटा ट्राइडिक और 14 वाले को क्या कहेंगे ट्राइडिक कहेंगे तो इस तरीके से नाम जो है और 15 वाले को क्या कहेंगे पेंटाडिक कहेंगे 16 वाले को एक्साडिक कहेंगे इस तरीके से चलेगा simply आपको कम से कम यहां पे 1 से ले करके आपको जादस नहीं आपको 10 तक याद रखना है इतना काफी है आपको class 10 तक के लिए तो class 10 तक के लिए जो 6, 7, 8, 9, 10 के बच्चे हैं उसको यह root 1 से 10 तक याद होना चाहिए तो अब चलते हैं आपको root अगर याद हो गया हो तो अगर 6, से दो carbon वाली को बात करें तो हम इसको क्या कहते हैं इत कहते हैं इत देखेंगे आपको इत ठीक है और चुकि लास्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पे एन लगा हुआ है एन एन ए तो इत एन कहा जाएगा अच्छा सी एच फोर अगर लिखा वारा है तो क्या नाम होगा एक carbon वाली को हम लोग कहते हैं मित क्या कहते हैं मित कहते हैं और लास्ट में हम लोग क्या लगाएंगे हम लोग लगाएंगे ए एन ए लगाएंगे तो हम लोग कहेंगे मीथेन मीथेन यह एक गैस है जो आपको नाली में जो बदबू आती है जो आप लोगों को सुंगल मिल लुटा है खुसबू बदभू बदभू जो भी तो उसको हम लोग को कहते हैं तो मीथन गैस का फॉर्मॉला क्या होता है याद रखेगा ठीक है चली नेक्स्ट अब यहां पर हम लोग इसके बारे में बात कर रहे थे एधन के बारे में देखेंगे दो कार्बन यहां पर है द इसको हम लोग क्या बोलते हैं, यह वह हमारा है, इसी structure को आप देखेंगे कने यहांपर बॉंड लगा करके दे दिया गया है इस तरीके से बॉंड यहां पर हो किये गया है, तो यह सिंगल बॉंड में बनता है, क्या होगा दॉट स्ट्रक्ट्चर और saturated में यहां पर बना हुआ है यह structure हो गया और यह structure formula हो गया इसका formula क्या है तो C2H6 है जिसको हम लोग क्या बोलेंगे एथेन बोलेंगे ठीक है चलिए next page पर slide करते हैं आगे बात करते हैं कि यहां पर देख रहे हैं इस तरीके से आप सभी का यहां पर आपको दिख जाएगा यहां पर screenshot ले सकते हो यहां पर निपंश्डाोोजय जो मिध है यह आपी formula है ठीकають एक carbon को मिध बोलते हैं लास्ट में वीद गएंगे दो कार्बन को इत बोलते हैं यहां दो कार्बन को इत बोलते हैं इत इन बोलेंगे तीन कार्बन वाली को प्रॉप बोलते हैं प्रॉप इन बोलेंगे ठीक है असभी का यहां पर स्ट्रक्चर फार्मूला भी दे रखा है यहां पर आप देख सकते हो सभी का स्ट्रक्चर फार लेकिन यह कैसा है डबल बॉंड वाला है कैसा है डबल बॉंड वाला है तो हम लोग लगाएंगे इन इलगाएंगे इन तेके अब यहां पर जब ट्रिपल बॉंड लग रहा होगा तब क्या कहेंगे आम इसमें लगाएंगे इध दो कारबन वाले को इथ और लास्ट में लगाते हैं आइन य-n-e वा आइन किसको पड़ेंगे मिथाईन इसको क्या पड़ेंगे मिथ नहीं है दो कारबन है तो इथाईन और दो कारबन यहां पर तो इतं एथएन, एथेन और इथाईन ठिक है? यहां पे तीन बॉंड का बन रहा है, यहां पे दो बॉंड का बन रहा है तो यह हो गया हमारा इतं और यह हमारा हो गया इताइन ठिक है? चलिए. next slide करते हैं यहां पे देखते हैं जिसका भी फार्मूला आप देख सकते हो name of hydrogen carbons, alkane में जब बात करेंगे, alkene में बात करेंगे तो एक नंबर वाले को eth बोलते हैं, last में in लगेगा, ठीक है I-N-E, E-N-E, E-N-E, ठीक है, ethene, prop, propene, but, butene, हाना सभी का आप फार्मूला देखेंगे यहां पे, just double करेगा, C-N-H-2-N, यही तो फार्मूला था, एक नंबर रखा, मैंने इन की जगह पे, दो नंबर रखा तो दो रखा, और दो दुना यहां पे क्या हो गया, चार हो गया, यहां पे चार हो गया, ठीक है, ओके, तीन रखा, तीन दुना क्या हो गया, छे हो गया, ठीक है, इसी तरीके सा आप देखेंगे, यहां पे, ठीक है, चार रखा, चार दुना क्या हो गया, आठ हो गया, तो ब्यूट को ब्यूटीन, ठीक है, अब यहां पे आप देखेंगे, यहां पे इथाइन, अलकाइन में आप जब तो इसका फॉर्मुला क्या था इसका फॉर्मूला आपको याद होगा मैंने लिए उपर दिखाया था c fn-2 यह था फार्मुला फार्मूला अलकाइन का तो आप देखेंगे यहाँ पे दो रखखा कार्वन तो कितना होगे चार चार में से दो चला गया तो फिर से क्टू ह को गया तो दो कार्भन और 1 हित्रोजन로 पर कार्वन का चार एक कार्वन इस कार्वन का चार वाले कार्वन को तब सब्रक्राइब और एक वाले कार्वन को यहां साइड पीन है fairy तो एक इधर और तीन इधर तो कितने हो गए चार हो गए इसी तरीके से अगला हर carbon को आप count करेंगे चारो तरप से carbon जरूर बनेगा इसको बोलते हैं tetravalency इतना कारी क्लियर हो गया तो आगे हम लोग slide करते हैं और यहां पर हम लोग बात कर लेते हैं पहले यहां पर carbon compounds on the basis of structure ब्रांच चेन बोलींगे,så right तो कार्बन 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 यह स्ट्रेए। तो आप यहां पे देखेंगे त्षिंगे और हिए निदी एक च्तिन कार्बन क्या हो यह क्यार गया है स हो मतलब में ए न लगेगा तो प्राबेण होजाएगा इसका पूरा नाम है विया प्राइन नाम है आप देखिए ब्रांच रहे हैं ये ये तरिके से लंबा है ना तो कार्म ऊपर गया और नीचे कहीं नहीं आ नहीं तो कार्बन अगर स्ट्रेट चल रहा है तो आप इस को क्या बावनेंगे यह साफ फिलियो, पर इंपकशन क्वाल देखें यह पर डेखन के सबीम divine यह रहा है क्या कर्वद पर देखें से कबाठ्ट है तो यहां में यहां पर कार्बन देखें calming यहां पे बनाया है और यह पूरा complete है इसी तरीके से आप देखेंगे यहां पे जो चार carbon है यहां पे आप देखेंगे इस तरीके से बना जा रहा है और एक इस तरीके से जा रहा है तो एक तो आपका यहां पे मिल रहा है इस तरीके से और एक मिल रहा है आपका इस तरीके से तो टूटा हुआ है एक लंबा चैन नहीं बन रहा है जिसको हम नहीं बोल सकते हैं कि इस रेट चैन है यह ब्रांज चैन है अब इसको क्या पढ़ेंगे अब इसको पढ़ने का तरीका क्या है तो जैसे यहां पे देखेंगे तो इसको क्या समझ मा रहा है पांच कार्बन वाला है तो होगा वैरी गुड चै जो है बारा हा तो पांच दून डस अदू essen नहीं होगा कोन दू पलस होगा के तो यह आप देख रहे हो आईसो मेरीजम बोलते हैं इसको अब जैसे ब्रांच चूटेगा तो आप देखें यहाँ देखें पांच कार्बन है काउंट कर सकते हो ठीक है एक यहाँ पर है ठीक है एक यहाँ पर हो गया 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 एक यहाँ पर हो इस वाले ब्रांच से जोड़ा है यह भी ब्रांचर चुड़ गया अब इसको different structure, same formula था, क्या formula था, C5H12, ठीक है, क्या था, पेंटेन था, पेंटेन ही तो था, ठीक, लेकिन, लेकिन, उसका structure formula अलग था, structure formula अलग होगा, तो फिर उसका नाम भी क्या हो जाएगा, change हो जाएगा, नाम सिर्फ पेंटेन नहीं रहेगा, ठीक है, clear है, चल्या, यहां पर आजा यह, cyclic कैसा बनेगा, तो cyclic, soluted देखेंगे, इस तरीके से, और cyclic, unsaturated देखेंगे, यहां पर, saturated है, ठीक है, और यहां पर, unsaturated, unsaturated, that means, आप देखेंगे, यहां पर, यहां पर double bond बना रहा है, यहां पर double bond बना रहा है, alternately, आप double bond देखेंगे, ठीक है, इसको बोलते हैं, और यह इसको क्या बोलते हैं? H einem तो यहाँ पो भी आपको दिखेगा यह structure formula हो गया और यह cyclic में इस तरीके से दिखता है आप देखेंगे double bond double bond तीन जगह ठीख है खलिया चलिया नेक्स्ट पेस पर स्लाइड करते हैं इसको समझते हैं फंच्छनल गुरूप को आज चाहिए तो यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए तो functional group क्या है, functional group बहुत सारे functions है, जैसे in a hydrocarbon chain में one or more hydrogen atom is replaced by the other atoms, ठीक है, एक carbon, दो carbon को हटा करके, दूसरे atoms वहाँ पे क्या करते हैं, replace करते हैं, heterotorms कहते हैं, जिसको, these heterotorms or group of atoms which make carbon compound reactive and decides its properties are called functional group, इसी को हम लोग functional group कहते हैं, पहला chlorine, bromine, oxygen, तो इसको बोलते हैं, hello, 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 hello carbon, ठीक है, hello carbon, hello chlorine, bromine, तो alcohol, दूसरा, पहला, hello में देखेंगे, alcohol, aldehyde, ketones, तो आप देखेंगे, alcohol का जो होता है, ठीक है, single bond OH लगेगा, ठीक है, क्या लगेगा, single bond, aldehyde में क्या लगेगा, single bond, carbon, hydrogen, और साथ में double bond के साथ oxygen, ketones group का जो होगा, उसका जो functional group होगा, वो क्या होगा, ketones group का, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो इसा तरह कि कार्बो जलीक एसिड में देखेंगे, तो इस तरीके साथ आपको मिलेगा, single bond में अगर आप देख रहे हैं, तो यहाँ पे अलकीन group में देखेंगे, double bond, double bond में यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है, ओके, तो यहाँ पर देखेंगे, alkeen, ठीक है, यहाँ पर double bond दे केते हैं homologous series क्या होता है homologous series वैसे series को कहते हैं जिसमें क्या होता है हर electrons ethane, methane, propane, butane सब का कुछ न कुछ एक common होता है homologous series compound in which the some functional group substituted for the hydrogen in the carbon chain जैसे alcohol, देख सकते हैं, CS3OH, C2H5OH, OH लगावर हेगा आपको, सब में, ठीक है have same general formula, सबका same general formula होता है any two homologous differ by, हर homologous series होते हैं, वो single carbon और double hydrogen के साथ ही difference in a molecular mass 14 unit के साथ होता है, 14 unit, carbon का कितना होता है carbon का 6, 6, 6, 12, ठीक है, और oxygen hydrogen का कितना होता है, 1, 1, 2, 2 hydrogen है तो 2 हो गया, तो 12 कितना हो गया, 14, 14 unit आपका यहां पे होता है have same chemical properties but show gradual change in physical properties, कुछ न कुछ उसमें change होता है ठीक, next, यहां पर आप देखेंगे, clear, homologous, sorry, nomenclature of carbon compounds अब यहां पर है carbon compounds के nomenclature पर बार, तो पहले तो हम identify करेंगे the number of carbon atom in compound कितने carbon हैं, ठीक है, अभी मैंने roots दिया था, एक carbon को हम कहते हैं, myth कहते हैं, दो carbon वाले को it कहते हैं, 3 carbon वाले को prop कहते हैं, 4 वाले को mute कहते हैं, है जोना पांछ वाले को पेंट कहते हें ठेक है छे वाले को हैक्स कहते हैं ठेक है है ुसी सफ़ी आपको अभी रहे में दिया था ठेक है जो इसको तो कितने हैं कि दूसरा functional group कौन सा है, indicated by the suffix or prefix, prefix और suffix को देख करके बताएंगे, यह वो alkyne का है, ठीक है, ane वाला है, की ene वाला है, की yne वाला है, ठीक है, alkyne है, alkyne है, क्या है, ठीक है, इसी तरीके से कार्बोजेलिक है, या और तरीके का है, तो उसमें आप देखेंगे, यहाँ पे, अब आपक लगता है, ठीक है, प्रॉप भेते अनाम है, ठीक है, अगर ओल लगावा है, अल्खोहल है, ठीक है, यह मानेंगे, अलकोहल है, ठीक है, यह तरीके से यहाँ पर देखेंगे, तीसरے वाले में, ठीक है, यहाँ पे all рणी कार्बन को क्या reapply món बोलते हैं प्रॉप पाण ठेक है तो सफिक्स लगेगा ओए अन याद रख्थेगा तीन कार्बन आप इम्लार्बन को हमने ग Southeast रहेगा यहां पर त्लीघ भैसे तरीके से कार्बोजेलिक कर रहे गा यहांप Цेकर का रहता है प्रोपाणोइक यहां पर आपके इन लगेगा यहां पर आलकाइन गुरूप का रहा तो तीन बॉंड रहेगा आइन लगेगा इन लगेगा suffix में और यहां पर हम लोग बोलते हैं तीन कारबन वाले को क्या बोलेंगे prop और लास्ट में y न e रहेगा तो हम उसको बोलेंगे propylene, क्या बोलेंगे, propylene ओके, चलिए, next हम लोग बात कर लेते हैं यहां पे chemical properties of carbon compounds carbon compounds के chemical properties प्रोपर्टीज के बारे में जिसको अभी हमने सारी चीजें बात किया और सभी चीजों को देखा पहले पॉइंट में हम लोग बात करेंगे तो यहां पर देखेंगे कमशन कमशन होना जरूरी है क्योंकि हम लोग क्यां करने वाले हैं तो छाथ हैं और नाली में पहले आग लगा दोगे तो यह तो कैसे चाहिए तो बहुत ज़्यादा रिलीज करेगा ठीक है और साथ में water भी release करेगा और आग जाल रही तो heat होगी और आग जाल रही है तो light भी देगा तो इतना सारा काम हो रहा होता है जब आप एक methane gas को जला रहे होते हैं तो बहुत ज्यादा carbon dioxide release कर रहा होता है जो कि हमारे global warming के लिए ठीक ठाक नहीं है चलिए next चलते हैं यहाँ देखेंगे carbon and its compound are used as a fuel because they born in air releasing lot of heat energy carbon और carbon के जितने भी compounds हैं जितने भी लकडी कोईला जो भी आप देख रहे हैं गोबर वगएरा है ना methane gas वगएरा सभी के सभी यह जो compound से carbon compound से बहुत जादा energy देते हैं जलने पे और हवा में यह release करते हैं energy heat energy को ठीक है saturated hydrocarbons generally born in air saturated जो होते हैं वो air में जलत blue color का जलते हैं non shooty flame बहुत जादा shooty flame नहीं होता है unsaturated जो होते hydrocarbon born in air with a yellow shooty yellow अगर yellow दे रहा है तो समझ जाए oxygen का जो मात्रा है वहाँ पे बहुत कम है flame because percentage of carbon is higher carbon बहुत जादा है than the saturated hydrocarbon hydrocarbon से कहीं जादा है ठीक है which does not get completely oxidized in air हवा में पूरे तरीके से नहीं जल पाता है oxidize नहीं हो पाता है इसी वज़े से वो yellow color देता है और बहुत जादा air मिलेगा तो वो कैसा जलेगा नीला color का चलिए gas का जो चूला flame जलता है आपके घर में कैसा जलता है yellow या नीला ठीक है तो वहाँ से आप अंदाजा लगा सकत अक्सिडेशन क्या है ठीक है यहां पर oxidation की बात करेंगे बी पॉइंट में alcohol है ना can be converted ठीक है कार्बोजैलिक acid in a presence of oxidizing agent alkyne ठीक है जिसको बोलते हैं potassium permagnate acidic potassium dichloromate कहते हैं हम लोग ठीक है तो यहां पर ethanol हो गया इसको हम लोग जलाते हैं ethanoic acid है ठीक है दूसरा है addition reaction जिसमें आप देखेंगे यहां पर देख रहे हो ठीक है nickel हो गया PD हो गया H2 हो गया उसके साथ यहां पर क्लियर है अब दूसरा है substitution reaction यह टूड जाता है ठीक है करेंगे एक कार्बन वाले को मित क्लोरो मिथिन ठीक है यह क्लोरीन है यह कार्बन में कॉंट नहीं करेंगे इसको ठीक है यह अलग हो जाएगा ठीक है important carbon compounds ethanol and ethanolic acid यह important carbon है जिसको physical properties of ethanol यहां पर देखेंगे colorless होते है pleasant smell होता है burning taste है जला हुआ महसूस करेगा तो यह ethanolic acid जो होता है अब देखेंगे perfume अगराम भी यह use होता है ठीक है ओके चलिया अब यह अब देखेंगे soluble in water water में घुल जाता है volatile liquid with a low boiling point 351 Kelvin का होता है natural compounds होते है sorry neutral compounds होते है chemical properties reaction with sodium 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 के साथ reaction करवाता है sodium exo etho oxide देता है ठीक है इसी तरीके से dehydration ठीक है dehydration किसको बोलते है CH3CH2OH के साथ ठीक है जब hot cons करता है H2SO4 के साथ तो carbon methane और यहां पर देगा इस तरीके से double burn बना करके water को अलग करता है physical properties आप यहां पर देखेंगे ठीक है कहां चला गया ओके next slide में आप देखेंगे physical properties of ethanoic acid colorless liquid having the sow test कटा test होता है ethanoic का smell vinegar का boiling point इसका 391 होता है याद रखेगा when pure जब pure होता है तो CS3COH होता है is frizzed it form colorless ice like solid solid के साथ यह बनाता है colorless ice जैसा हो जाता है यह ठीक है तो यहाँ पर हम बात करते हैं तो यहाँ देखेंगे ethanoic acid ethanols के साथ जब जुड़ता है acid में तो यह आपको form बनाता है जिसका हम लोग बोलता है Easter बोलते हैं इसका chemical formula याद रखेगा CS3CO, CS2, CS3 ठीक है अब यह आप देखेंगे sweet smelling इस्टर का जो होता है sweet smelling देता है बहुत मीठा आपको अतर जैसा महसूस होगा ठीक है this is the sponification as soap ठीक है साबुन जैसा भी यह फील होता है prepared by the this इसको prepared करते हैं तो reaction with base next slide लेंगे यहाँ पर reaction with base ठीक है तो यहाँ देखेंगे reaction with base के साथ NaOH, CS3COOH के साथ sodium acetate बनाएगा next यहाँ पर देखेंगे reaction with the carbonates and hydrogen carbonates के बारे में तो यहाँ पर आप इसके screenshot ले सकते हैं इस formula को लिखिए एक बार और खुझ से try के जिए अब यहाँ पर soap और detergent यहाँ पर सबसे ज़्यादा काफी important आपका यहाँ पर point आता है इसको समझ लीजे थोड़ा सा चलिए तो first point में हम लोग बात करेंगे यहाँ पर soap is a sodium ठीक है और potassium salt long chain carbozane जैलिक acid होता है example के तोर पर देखेंगे कि c17 वाव 17 carbon hydrogen 35, 724 एक 35 और एक वाले hydrogen के साथ c o o n a लगाया जाता है sodium के साथ ठीक है तो यह जाब करके बनाता है आपका sodium बनाता है जो की soap detergent है ठीक है तो इसका याद रखेगा formula c17 is 35 c o a h ठीक है यह वाला याद रखेंगे so for the effective only in a soft water soft water में ही effective होता है क्योंकि अगर dusty water होगा खारा पानी होगा तो सबसे पहले तो उसको clayzing में use करेगा और इस सारा power sodium का खोदेगा ठीक है तो आप देखेंगे आप जब भी गंदे हाथ से आते हैं बाहर से तो आप देखेंगे कि आपका जब भी हाथ साफ होता है त ठीक है ओके तो detergent are the calm ammonium और detergent जो होता है ammonium के साथ sulfonate salt के साथ long chain carbonic acid बनाता है detergent are the effective in a both hard water में भी and soft water दोनों में करता है जो कपड़े धोने वाले होते हैं वो hard water और soft water दोनों में काम करता है लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा काम करेगा तो soft water में करेगा hard water में बहुत कम करता है तो दो बार अगर आप धो रहे हैं ठीक है soda से तो ज़्यादा आपका कप hydrophobic part जो यह सीरा है आप जो देख रहे हैं इसको इस वाले को इसको बोलता है hydrophobic end कहते है और इसको बोलता है hydrophobic end यह दूसरा end है आपका और यह पहला end है ठीक है दोनों तरफ तो यहाँ पर आजाए नीचे अब यहाँ पर समझ जाए कि कोई चीज कपड़ा साफ कैसे हो र यहाँ देख रहे हैं यह यहाँ पर इस तरीके से sodium का तो हर तरफ आपको दीख रहा हो गया यहाँ पर oil deep plate होता है यहाँ पर तो हर तरफ से यह attack करता है ठीक हर तरफ से attack करता है और उसको खतम करता है तब जाकर कि यह साफ होता है so let's have the dissolve.dissolve.co यहाँ पर grease को water को cloths get cleaned इस तरफ से यह clean करता है यह action करता है कुछ points से आप इसको देख सकते हैं यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं ठीक है salt present होता है water each dissolve insoluble by using the deterrence insolubles a comb not formed with the hard water hard water के साथ काम नहीं करता है so cloths get clean effectively और बहुत जल्दी वह cloths साफ हो जाता है सिर्फ पानी से धोएंगे तो नहीं होगा अब आज यहाँ पर कुछ question answer है जिसको आप बाखुब ही यहाँ पर देख रहे हो very short answer question है जिसमें देख रहा है how does the carbon attain the noble gas configuration draw the electrons dot a structure of water molecule water molecule का H2O का कैसे बिनाएंगे टेके तो यहाँ पर हो गया a single होगया ODStructure बोल चाहिए तो डॉर BUTStructure मेहाँ प्याहा पर 6 होना चाहिए तेके यहाँ पर एक हो जाता है यह इसका हो जाता है इस सभी और ये PDF आपको चाहिए जिस पर हम ने पढ़ाया है आपको काफी अच्छे से खुद से पढ़ना है तो आप MI UpToDate को Google पर सर्च कर लीजे वहाँ पर आपको फ़र्ट से पहला वेब साइट मिलेगा वहाँ से जाकर कि आप डाउनलोड कर सकते हैं नहीं तो आपको ये वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ताकि आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आज के लिए इतना ही थैंक यू थैंक यू वेरी मच चैनल को सब्सक्राइब कर देना लाइक कर देना और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ आज के लिए इतना ही थैंक यू वेरी मच